मैं आ पहुचा हूँ अरावली परवत की गोद में और मां अम्बे के चरणों में यहीं धड़कता है मां अम्बे का हिर्दै जय मां अम्बे देखिए मां का बुलावा आता है और लाखों आ जाते है चल के बैठ के लेट के कुछ लोग यहां इसलिए आते हैं क्यूंकि यह शक्ति पीठ है और कुछ कहते हैं कि मां से मिलने के लिए भी कोई वज़े चाहिए भला आप भी आईए यहां खुश्बू है भक्ति की रसाध की खुश्बू है गुजरात की मिलेगा बहुत कुछ आशिरवाद में कुछ दिन तु गुजरात में पूरी दुन्या में जिसका नाम रोशन है मुदेरा का सूर्य मंदिर सूर्य देवता विस्वय माते हैं रोज सुभए ये है पाटन की रानी उदैमती की वाव कुवाँ गहरा होता है ये तो सुनाता भूचा होता है ये आज पहली बार देख रहा है देखे वड़नगर का ये कीरती तोरण जिसने बहुत कुछ देखा ये पत्थर नहीं इतिहास की पन्ने है सुनिये इनका सज्येद यहाँ खुश्बु है उनर्मन्ध हाथ की पीती हुई बात की यहाँ खुश्बु है खुजरात के कुछ पल तो विदाईए इतिहास में कुछ दिन तो गुजारिये खुजरात में देश के कोनी-खोने पर विराजमान 12 जोतिर लिंग देश की एक ताके पतीक है और इनमें से सर्व पथम जोतिर लिंग यहाँ सुमनात मंदिर में है श्रिफ जी के इस मंदिर को विदेशी हमलावरों ने तोड़कर हमारे स्वाब इमान और हमारी संस्कृति को तोड़ने की कोशिश की पर वो हमारी आस्था को नहीं तोफा है यहाँ खुश्बू है भक्ति की खुश्बू है गुजरात की कुछ दिन तो गुजारो गुजरात में आईए आज में आपको चांपानेर ले चलता हूँ वल्कम टू चांपानेर दे युनिवर्सिटी ओ आखिटेक्ट्चर भाईजारे का पाठ अगर पत्थरों से पढ़ना तो यहाँ ही यह इंडो सारसनिक शिल्प कला गवा है हिंदूब और मुस्लिम संसकृती के मेल जोल की, उन के प्यार की और यह, जतने प्यार से खदा ने इसान को बनाया है, उससे भी ज्यादा प्यार से एक इसानन ने खदा का यह गर बनाया है आउर्किटेक्चर का चैमपियन है छांपानिर यूनिस्को ने इसे वर्ल्ड हेरिटिज साइट का खिताब दिया हुआ है ये कालिका माता लाकों भगताते हैं इनके दर्शिटगर में हजारों साथ से यहां खुश्बु है प्यार की आशिर्बाद की यहां खुश्बु है कुछ रात की कब तक बठे रहेंगे किताब लेके हाथ में चलो कुछ दिन गुजारते हैं गुजारते हैं उपर कोट की इस गुफा में गुझ रही ये शब्द आज बुरी दुनिया को एक संदेश दे रहे हैं विश्व शामती का संदेश बच्पन में एक बार दोस्तों से जगड़ा करके आया है तुमा ने कहा शानत रहना सीखो जानते नहीं तुमारा नाम को तम बुद की नाम पर रखा गया है शानती का वही संदेश जुनागर की इस चटान पर भी निखा है हम इससे पढ़ने पाते हैं मगर फिर भी समझ लेते हैं यहाँ खुश्बू है निर्वाण की खुश्बू है कुजरात की कहा मिलेगी इतनी शिक्षा किसी भी किताब में कुश्टिन तो गुजर ओ गुजर ओ गुजर ओ गुजर ओ गुजर ओ गुजर Every year millions of tourists visit Gujanath, flying in on their own wings. Flamingos, painted stalks, great white pelicans, purple herons, great spotted eagles, Egyptian vultures. Birds from all over the world come and nest here. Gujarat, a warm and peaceful home for them. What is that special quality about Gujarat that attracts them? This is a refuge not just for birds but for everybody. Ask a flamingo where he's from and he will reply, from Kijaria. If it's a chidia, you'll find it in Kijaria. Breathe in the warmth, the fragrance of home away from home. Breathe in a bit of Gujarat. The first time you say something, you'll find it in Kijaria. The next time you say something, you'll find it in Kijaria. But you'll say thank you. I'll tell you. Gujarat's headquarters is Indian Wild Ass. This is a place where you'll find the whole world. You'll find it in Kijaria. A little bit of a village, from Gujarat's wild ass sanctuary. It's a few months, but you can see it's a neat and clean. This is not a village of the city, who sits outside on the street, and thinks it's going to be a long time. Where are they going to think about it? Where are they going to think about it? यह बाइसाब बड़ा हैंसम जानवर हैं सर्व गुन संपन्द एक ऐसा गधा जो सारे गधों का नाम रोशन कर रहा है ऐसे चार अजार पांच सो हैं यहां खुब भल भूल रहे हैं गुजरात के आंगन में तो याद रहे हैं गधा कोई गाली नहीं तारीफ की थाली है यहां यहां खुश्बू है वाइड लाइफ की उनकी देखपाल की यहां खुश्बू है गुजरात की टिकेट कड़ वा लो दुर्बीन रखलो हाथ में अग कुछ दिन को जारो गुजरात में दर आयें, धर्ती का उस है, आस्मान के संबान, बिल्खूल ऐसा लग रहा है, जैसे सूरी की उपासने हैं, लोग पतंगों के रूप में फूलों का अर्पन कर रहा है, ये तेवहार, इसमें खुश्बू है पतंगों की, आस्मान छूती उबंगों की, खुश्बू है गुज कच का ये रण, हिंदुस्तान का तोरण है, चांदनी रात की ये सफेद धर्ती, यू लगता है जैसे चांद समीन पर उतराया है, प्रकृते की कटनाईयों को दिल पे नहीं लेते हैं, कच के लोग, जीवन को सजाते हैं, रंगों से, कला से, संगीत के सुरूं से, मानवी का नीला समंदर भी यही है, पास में, यहां खुश्बू है उत्साह की, उत्सब की, रंगों की, कलाकारी है, खुश्बू है गुजरात की, आपने कच नहीं देखा तो कुछ नहीं देखा, कुछ दिन तो गुजारो गुजरात में, हैं नवराद बिना गुजराद कैसा अजी नवराद आपको कहां मिलेगी अरे यहां और कहां नवराद भक्ति का उत्सव है, शक्ति का उत्सव है, स्त्री शक्ति का उत्सव है, यह देखी लगरा जैसे बहुत सी देविया एक देवी की उपासना कर रही हो नवराद त्री, इसमें खुश्बू है मौज की, मस्ती की, इसमें खुश्बू है कुजराद की अरे खब तक नाचोंगे बारात में कुछ दिन से नाचों कुछ रात में बाबू आज भी यहाँ जीवत है इस चर्के में इस मिट्टी में यहाँ खुश्बू है बाबू के यहाँ खुश्बू है गुजरात के रण उच्छ जब कच्छ किये सफेद धर्ती नए रंग ओड़ लेती उच्छ आखे उच्छ आखे किसने सुचा होगा कि इस बंजर धर्ती में इतनी खुशियां भी बनब सकती है यह त्योहार इसमें खुश्बू है मिठास की मस्ती की, मिट्टी की इसमें खुश्बू है गुजरात की यहाँ त्योहार का मज़ा है हर दिन हर रात में अरे कुछ दिन तुब जा रहो गुजरात में गुजरात की आखों का तारा है सापू तारा इस हिल स्टेशन पर बात करने के लिए कोई नहीं है बाद लोगे सिवान हम और आप तो यहां चद दिन बिताएंगे सुनाए की भगवान राम ने तो यहां पूरे चौदा वर्ष बिताए थे शबरी के बेर भी यहीं खाए थे यहां के असली मालिक यह है इनकी वारली पेंटिंग, इनका सगीत इनका नागली का रोटला पांस का अचार कह रहा है खाओगे नहीं तो जाने नहीं देंगे सापुदा राम यहां खुश्बु है आदिम संस्क्रिदी की इनसान और पकिदी के तालमेल की यहां खुश्बु है गुजात की अरे कब तक बैठे रहेंगे आप सिमेंट के मकान में कुछ दिन तो गुजारो कुछ रात में सिद्धपुर दूर दूर से लोग आते हैं यहां पर दुनिया का सबसे कठिन काम करने मा का श्रात ये कपिल आश्रम है और ये बिंदु सरोख ये पानी नहीं है बेटे बेटियों के आसों का सागर रहे कहते हैं सरस्वती नदी यहीं लुपते सरस्वती मा का एक और नाम ये वो स्थल है जो हमें जोड़ता है मा के प्यार दुलार से उसके उपकार से एक अंचुकाय उधार से सिद्पुर्व गुजरात मा के शाद की एक मात्र पावन भूमे गुजरात यहां ईश्वर उंग्लियों में भी बसते यहां की कला बसती है छुट छुटे गाहों में परिवारों में उपके हाथों में यहां की सुपस्टार तो यही है आईए सीखिये सुई से भी तेज आँखों और धागे से भी महीन उम्लियों से की गई यह एंब्रॉइटरी यह शांदार ब्लोक प्रिंटिंग है पांधनी का यह लेगा जिसे दुल्हन बनी बेटियों को सजाने के लिए बना गया है क्या इसे लिए यह इतना प्यारा है पाठन की इस पटोला सिल्क साड़ी को बनाने में साथ महीने लगे या यूं कहिए की साथ सो साल यहां खुश बोले गुजरात के भाई साथ बेटी की शादी का लेंगा ले जाए सौगात में और एक खुश दिन तो गुजारिये गुजरात में मोक्ष का द्वार है द्वार का चारों धावे में से एक धाम जहां बसते हैं मुरली मनावर्शा यहां की हवा में मुरली की मिठास है और सूर्यास्त में मोर्बंक के रंग यू लगता है कि कृष्ण की रासलिल अब भी चल रही है वैसी ही जिवंद वैसी ही रसीली और जैसे यह द्वार का नगरी आप देख रहे हैं वैसे ही एक द्वार का इस समुद्र के नीचे भी है समरिध्य और अतीत का एक अदभुत प्रतीक कृष्ण की ये नगरी द्वार का यहां खुश्बु है भक्ति की चांकियों की रासलिला की यहां खुश्बु है गुजरात की कृष्ण जी मतुरा छोड़ कर द्वार का आये थी और आप आप भी आई थे सब के साथ में कुछ दिन तो गुज़ारी ये गुजरात में उनेस सुब्यासी में शूटिंग के द्वरान जब मझे चोट लगी थी तो जिस डॉक्टर ने मुझे जीवनदान दिया वो एक पार्सी थे डॉक्टर उदवा दिया उनके पूरवज यही के रहने माले थी उदवाड़ा यह है उदवाड़ा यू समझे कि पार्सियों का वर्ल्ड हेट बॉटर पार्सियों आज से बारों से साल पहले गुजरात में आये थी एक बड़ी सुन्दर कहान ही है इस बारे ले राजा ने पार्सियों से पूचा किया वो यहां के समाज में गुल मिल पाएंगे पार्सियों ने कहा बिल्कुल दूद में मिठास की तरह और उन्हें अपना वादा कभी नहीं दोड़ा वो गुजरात आए और गुजरात के हो गए यहां खुश्बू है द्यान से रखी धरोहर की धनसाक की यहां खुश्बू है गुजरात की सीखो कैसे रहते हैं अपने पुर्खों के साथ है अरे ठीक आओ देखें क्या क्या है अपने गुजरात में